मॉर्निंग बच्चों, आज हम निबंध पढ़ते हैं मेरे सपनों का भारत। तो चलिए इन पंक्तियों से शुरू करते हैं। जहाँ डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा। यहाँ सत्य, अहिंसा और न्याय का पग पग लगता डेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा। तो प्रस्तावना, बचपन से ही जैसे घुट्टी में घुट्टी, जो डाबर घुट्टी बच्चों को दी जाती है, बचपन से ही जैसे घुट्टी में मैंने इन शब्दों का रसपान किया है, ये पंक्तियाँ मेरे कानों में मिश्री सी घोल जाती हैं। तभी से एक ऐसा भारत मेरे मस्तिष्क का अर्थ दिमाग में सृजित का अर्थ बनता, मेरे मस्तिष्क में सृजित होता रहा जो स्वर्ग से भी महान हो, विश्व संसार से भी विशाल हो। मैं स्वयं अपने आप को धन्य महान मानती हूँ कि मैंने इस धरती पर जन्म लिया। आज़ादी के बाद पचास वर्षों में मेरे देश ने जितनी प्रगति करनी थी वह नहीं कर पाया। बचपन से मेरी आँखों में जो सपने तैर रहे हैं, मैं चाहती हूँ लोग मेरे उन सपनों को पूर्ण करने में मेरा साथ दे। तो चलिए फ़र्स्ट पॉइंट, प्रत्येक प्राणी को अपने देश से, अपने आभास तथा अपने जन्म स्थान से प्यार होता है। राष्ट्र हमारी संपत्ति है, उसके प्रति अपनी श्रद्धा भक्ति प्रकट करने और उसकी पूजा अर्चना करने के निमित्त ही हम मूर्तियाँ, मंदिर, मस्जिद, धर्म ग्रंथ, राष्ट्र ध्वज, राष्ट्रगान एवं संविधान आदि प्रतीक का अर्थ चिन्ह बना लेते हैं। इन सब के प्रति आदर भाव रखने का अभिप्राय देश प्रेम के भावों, देश प्रेम के देश प्रेम के भावों को पुष्ट एवं विकसित करना है। वंदे मातरम, जय हिंद आदि उद्घोष भी हमारे देश के प्रेम के परिचायक है, हमारे देश प्रेम का परिचय देते हैं। प्रत्येक देश देश के प्रत्येक देश के वासी अपने राष्ट्र को मातृभूमि की संज्ञा से विभूषित करते हैं। विभूषित का अर्थ शोभित करते हैं। हमारा प्राचीन भारत प्रत्येक दृष्टि से महान था। यहाँ दूध की नदियाँ बहती थी। धर्म पालन जीवन का सबसे बड़ा उद्देश्य था। हमारा समाज गुणों की दृष्टि से एक स्वर्णिम स्वर्णिम का अर्थ सोने की तरह एक स्वर्णिम समाज था। विदेशियों ने भी इसकी मुक्त कंठ, खुले गले से, खुले कंठ से प्रशंसा की है। ज्ञान विज्ञान में तो इसकी समता बराबरी ही नहीं थी, तभी तो इसे जगत गुरु की जगत गुरु की संज्ञा से विभूषित, अलंकृत, शोभित किया गया है। शताब्दियों की पराधीनता एवं शोषण के बाद देश स्वतंत्र आजाद हुआ। इसने नवनिर्माण की ओर अनेक कदम बढ़ाए हैं। आज फिर ये विश्व संसार के महान राष्ट्रों में गिना जाता है। हमारे देश का मानचित्र बड़ा आकर्षक का अर्थ अपनी तरफ़ खींचने वाला है। इसके उत्तर में हिमालय है, जो दिन रात प्रहरी प्रहरी का अर्थ पहरेदार की भांति इसकी रक्षा में सचेत सावधान रहता है। कितने ही घने जंगल एवं उपवन इसके हृदय में छाए हुए हैं। गंगा, यमुना, कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, गोमती आदि पावन पवित्र नदियाँ कल कल ध्वनि, कल कल की ध्वनि आवाज़ करती हुई इसका गुणगान करती हैं। वे देश की भूमि को हरा भरा बनाती है। प्रशांत महासागर इसके चरणों को पखारता धोता है। पखारना का अर्थ धोता है, स्पर्श करता है। इसके भौतिक एवं सांस्कृतिक सौंदर्य पर मुग्ध होकर तो प्रसाद जी का हृदय कह उठा था, अरुण ये मधुमेह देश महामारा, यहाँ पहुँच अनजान क्षितिज को मिलता एक सहारा। वसते वसुधा पर देश कही जिनकी सुषमा सविशेष नहीं, पर भारत की गुरुता इतनी इस भूतल, इस धरती पर ना कहीं जितनी। मैं भी भारत की एक नागरिक हूँ। मैं इस देश के मंगल के लिए नित्य नई नई कल्पनाएँ करती हूँ। मैं इसे सुंदर से सुंदर देखना चाहती हूँ। अनेक देशभक्तों, शहीदों और कर्मठ मेहनती व्यक्तियों की सेवा, त्याग एवं कठोर परिश्रम, मेहनत के बल पर मेरे देश ने एक बार फिर नया ठाठ धारण किया है। मेरे सपनों के भारत की तस्वीर देखिए। मेरे भारत के बारे में मेरी कल्पना। जब भी मैं अपने देश की भविष्य की कल्पना करती हूँ तो चाहती हूँ कि एक बार फिर से मेरे देश में राम राज्य की कल्पना साकार हो। एक बार फिर से ऐसे शासक आए कि जिससे राज्य में चोरी, बलात्कार बलात्कार, हत्या, डकैती का नामो निशान ना हो, सब खत्म हो जाए, सब और सच्चाई, सादगी और खुशी का बोलबाला हो। सब लोग ना केवल धन संपन्न हो, अमीर हो, बल्कि आपसी भाईचारे के कारण मन से सुखी हो। ज्ञान का भंडार। मेरा सपना है कि मेरा मेरा सपना है कि मेरा भारत फिर से जगत गुरु की भूमिका निभाए। यहाँ के विद्यालय ज्ञान के भंडार हो। यहाँ न केवल धर्म, दर्शन और साहित्य का विकास हो, बल्कि विज्ञान और तकनीक की भी उन्नति हो। जिस प्रकार पहले आर्यभट्ट, चरक, धन्वंतरी आदि वैज्ञानिकों ने गणित, ज्योतिष, धन्वंतरी ने धन्वंतरी चिकित्सा आदि के क्षेत्र में नई नई खोजें की, उसी प्रकार फिर से हमारे वैज्ञानिक नई नई खोजें करें। आने वाली वैज्ञानिक क्रांति में भारत ही, आने वाली वैज्ञानिक क्रांति में भारत ही अगुआ बने। अगुआ का अर्थ सबसे आगे हो। शांति का दूत भारत के पास गर्व करने योग्य विशेषता है शांति की नीति। गर्व योग्य, गर्व करने योग्य क्या विशेषता है? शांति की नीति। मैं चाहूँगी कि हम आपसी झगड़े प्रेम प्यार से सुलझा कर मित्र की तरह रहे। मैं एक ऐसे भारत की कल्पना करती हूँ जहाँ सभी जाति, वर्ग, धर्म के लोग सद्भाव व भाईचारे से रहे, सद्भाव मित्रता के साथ व भाईचारे से रहे।
स्त्रियों को पुरुषों के समान अधिकार मिले, वह भारत फिर से अपने खोए हुए गौरव, यश, मान, सम्मान को प्राप्त करे। वैसे तो मेरे देश, वैसे तो मेरा देश सर्वे भवन्तु सुखिन सर्वे संतु निरामया के भाव को लेकर चलता है। परोपकार का भाव इसकी, परोपकार दया का भाव इसकी मिट्टी में रचा बसा है। पर मैं इसके साथ ही आर्थिक रूप से संपन्न, आर्थिक रूप से संपन्न समृद्ध भारत की कल्पना को पूरा होते देखना चाहती हूँ। कृषक, किसान शिक्षित हो वह अंधविश्वास दूर भाग जाए। नारी के सम्मान से ही, नारी के सम्मान में ही राष्ट्र का सम्मान आदर है। यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता। जहाँ इस उक्ति को जहाँ नारियों की पूजा होती है वहाँ देवता निवास करते हैं। इस सूक्ति को गाने वाले, इस सूक्ति को गाने वाले मेरे देश में अभी भी कहीं कहीं कन्या का जन्म अभिशाप माना जाता है। कुछ लालची लोग अपने पुत्र वधुओं को, बहुओं को दहेज के लालच में यातनाएं, पीड़ा पहुंचाते हैं। मेरी अभिलाषा, इच्छा है कि इस प्रकार की कुप्रथाओं, बुरी प्रथाओं का भारत में कोई स्थान ना हो। सुंदर विविधताओं से पूर्ण इस देश को किसी की नज़र लग गई है। यहाँ जातिगत भेदभाव के आपसी फूट के कारण दुश्मनों को आंख उठाने का अवसर मिल जाता है। हमें उनके स्वप्न को पूरा नहीं होने देना है। कवि परवेज लिखते हैं, जितने हिस्सों में जब चाहा उसने हमको बांटा है, उसको है मालूम हमारी सोचों में सन्नाटा है। शस्य श्यामला श्यामला सुजलाम सुफलाम कहलाने वाला मेरा देश भारत आज प्रदूषित हो गया है। फैक्ट्रियां धुआं उगल रही हैं, सब स्वार्थ में अपने लालच में अंधे हो गया, किसी को देश की चिंता नहीं। काश कोई मेरे सपनों के भारत को मुझे लौटा दे, जिस धरती पर देवता भी जन्म लेने को ललायत रहते थे, आज यहाँ के हाहाकार को देखकर वे भी जन्म लेने से कतरा रहे हैं। मेरे देश में आर्थिक विषमता की खाई भी दिन प्रतिदिन गहरी होती जा रही है। निर्धन गरीब अभाव की चक्की में पिस रहा है। जब तक ये आर्थिक विषमता, आर्थिक भेदभाव समाप्त नहीं, आर्थिक विषमता समाप्त नहीं होती और देश निर्धन गरीब और धनी अमीर को एक जैसा सुख प्राप्त नहीं होता और देश के निर्धन गरीब और धनी अमीर को एक जैसा सुख प्राप्त नहीं होता, तब तक मेरे सपनों का भारत भी यथार्थ सच्चा रूप धारण नहीं कर सकता है। आज के भारत में भ्रष्टाचार का भी बोलबाला है, जिसके कारण राष्ट्रीय चरित्र पर आघात, चोट, आघात का अर्थ चोट, आघात पहुंच रहा है। जब तक भारतवासी चरित्र बाल की आवश्यकता को नहीं समझते, तब तक भारत का स्तर ऊंचा नहीं उठ सकता। वर्तमान भारत की शिक्षा पद्धति भी दोषपूर्ण है। छात्र अपने समय का दीर्घ लंबा समय विद्यालयों एवं महाविद्यालयों में व्यतीत करके भी अपने भविष्य के प्रति निश्चिंत नहीं हो सकते। मैं अपने देश में ऐसी शिक्षा पद्धति चाहती हूँ जो छात्र के भविष्य को स्वर्णिम सोने जैसा चमकदार बना दे। इससे उसके हृदय में देशभक्ति एवं समाज सेवा की भावनाएँ हिलोरे लेती रहे कि उसके हृदय में देशभक्ति एवं समाज सेवा की भावनाएँ जो है लगातार पनपती रहे। कभी कभी प्रांतीयता एवं सांप्रदायिकता के भाव प्रबल तेज हो जाते हैं, जिससे मेरे देश की एकता खंडित हो जाती है, भंग हो जाती है। कभी भाषा के नाम पर आंदोलन होते हैं तो कभी धर्म की संकीर्णता संकीर्णता का अर्थ तंग दिली वैर विरोध का कारण बन जाती है। राजनीतिक पार्टियाँ आपसी मतभेद होने के कारण, आपसी मतभेद विचार न मिलने के कारण देश की उन्नति में बाधक रुकावट बन जाती है। जब तक ये गुटबंदी समाप्त नहीं होती, तब तक मेरा सपना भी साकार नहीं हो सकता। कला, संस्कृति और अध्यात्म का विकास मेरा भारत कला, संस्कृति और अध्यात्म के लिए विश्वविख्यात है। संसार में विश्वविख्यात का अर्थ संसार में प्रसिद्ध रहा है। यहाँ कालिदास, भरत मुनि, तुलसी, सूरदास, तानसेन जैसे कलाकार और साहित्यकार हुए हैं। मैं चाहती हूँ कि भारत की धरती फिर से कला और संस्कृति के रस से सराबोर हो जाए। संस्कृति और कला कला और संस्कृति के रस से सराबोर हो जाए। भारत अपने प्राचीन गौरव को समझे, पश्चिमी सभ्यता की चकाचौंध से अपने को बचाए, सादा जीवन और उच्च विचार ग्रहण करे, अपनी भाषा को, अपनी भाषा की, अपनी भाषा यहाँ पे को आएगा, अपनी भाषा को प्राथमिकता पहल दे, प्राचीनता एवं नवीनता, प्राचीनता पुराना एवं नवीनता नए के समन्वय तालमेल से अपने ज्ञान विज्ञान को चरम सीमा पर पहुँचा दे, सब चरम सीमा सबसे ऊपर पहुँचा दे, तभी मैं समझूँगी कि मेरा सपना साकार हुआ है। प्रेम, सत्य, अहिंसा व अध्यात्म से पूर्ण, पूरी, पूर्ण ये धरती फिर से विश्व को शांति का संदेश दे सके और हम सिर उठाकर कह सके, तुमने जीते हैं देश तो क्या हमने तो दिलों को जीता है। निष्कर्ष रूप में यही कहूँगी, मुझे आशा ही नहीं, पूरा विश्वास भी है कि मेरा स्वप्न सपना अवश्य साकार पूरा होगा। हम आकाश पताल एक करके इस देश को स्वर्ग बनाएँगे। मेरे भारत की धूम एक बार, मेरे भारत की प्रसिद्धि एक बार फिर विश्व संसार में गूंजेगी और फिर मैं भी गर्व से कह सकूँगी, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। जय हिंद, धन्यवाद। तो बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। धन्यवाद।